कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने एक बयान जारी कर चार नगर निगम चुनावों में कांग्रेस पार्टी को दिए गए समर्थन के लिए मतदाताओं का धन्यवाद करते हुए कहा कि इन चुनाव परिणामों ने 2022 में होने वाले विधानसभा चुनावों में प्रदेश को भाजपा मुक्त करने की आधारशिला रखने का कार्य किया है। पालमपुर तथा सोलन में जहाँ कांग्रेस को प्रचंड बहुमत मिला है, वहीं धर्मशाला में भाजपा स्पष्ट बहुमत हासिल करने में असफल रही तथा मुख्यमंत्री का जिला होने के बावजूद मंडी में भी कांग्रेस ने बेहतरीन प्रदर्शन किया है। भाजपा ने इन चुनावों में धन, बल, सत्ता, छल, कपट इत्यादि तमाम हथकंडों का इस्तेमाल किया, परंतु केंद्र और प्रदेश सरकार की जनविरोधी नीतियों, आसमान छूती महँगाई, बेरोजगारी की बढ़ती फौज तथा देश की संपत्तियों को पूंजीपतियों के हाथों बेचने की नीति का प्रत्युत्तर देते हुए जनता ने भाजपा के तमाम हथकंडों को धराशायी कर दिया।
प्रदेश में चार नगर निगमों के संपन्न चुनावों में यहाँ के मतदाताओं ने कांग्रेस पार्टी को जो समर्थन दिया, उसके लिए कांग्रेस पार्टी मतदाताओं का कोटि कोटि धन्यवाद करती है। चार नगर निगमों में से पालमपुर और सोलन में प्रचंड बहुमत से कांग्रेस पार्टी के पार्षद जो हैं चुने गए। धर्मशाला में भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट बहुमत हासिल करने में असफल रही और मंडी में भी कांग्रेस पार्टी ने बेहतरीन प्रदर्शन किया है। वर्तमान चुनावों के परिणाम पूर्णतः ये स्पष्ट करते हैं कि हिमाचल प्रदेश की जनता प्रदेश सरकार की जनविरोधी नीतियों और कार्यक्रमों से पूरी तरह से उब चुकी है। नेतृत्व की अक्षमता जो है उससे तंग आ चुकी है और केंद्र तथा प्रदेश की भाजपा सरकारों की दमनकारी जो नीतियाँ हैं, तानाशाही पूर्वक जो कार्य हैं, जिस प्रकार के कुठाराघात दोनों सरकारों ने बेरोजगारी बढ़ाकर अंधाधुंध निजीकरण करके सरकारी संस्थाओं को अपने व्यापारी दोस्तों के हाथों में बेचकर महँगाई को रिकॉर्ड स्तर तक बढ़ाकर किए हैं, जनता ने उसका प्रत्युत्तर इन निगम चुनावों में दे दिया है। भारतीय जनता पार्टी ने इन चुनावों में सत्ता का, धन का, बल का, छल का, कपट का, हर चीज़ का खुलकर इस्तेमाल किया। लेकिन इसके बावजूद भाजपा को प्रदेश के नगर निगम चुनावों में पराजय का सामना करना पड़ा है, जिससे स्पष्ट हो गया कि भाजपा के हथकंडे अब जनहित के मुद्दों पर भारी नहीं पड़ पाएंगे। वर्तमान चुनावों ने आने वाले समय में 2022 में जो विधानसभा चुनाव हिमाचल प्रदेश के अंदर होने जा रहे हैं, उनमें हिमाचल प्रदेश को भाजपा मुक्त करने की आधारशिला रखने का काम किया है। और निसंदेह 2022 के चुनावों में हिमाचल प्रदेश की जनता भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बाहर कर कांग्रेस पार्टी को प्रदेश को आगे ले जाने और प्रदेश की जनता का सम्मान करने के लिए, प्रदेश की जनता की सेवा करने के लिए जिम्मेदारी सौंपने वाली है। यही संकेत इन निगम चुनावों से प्रदेश की जनता ने देने का प्रयास किया है।
हमीरपुर से ब्यूरो प्रमुख सुरेंद्र कटोच की रिपोर्ट।